हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल tinkalkirasoi में। तो आज हम banaenge chole bhature और साथ में banaenge खीरे का rayta. तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा के जी Maida लिया है। तो मैदे में हम एक चम्मच नमक डाल देंगे और एक चम्मच चीनी डालेंगे और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डाल देंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप जितना चीनी ले रहे हैं आप उतना ही नमक लें, दोनों बराबर होनी चाहिए। तो हमने मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पर हमने दही लिया है। दही ज़्यादा ना खट्टा है, थोड़ा बहुत खट्टे दही लिया है हमने, ये घर का दही है। तो हम आधा दही डाल देंगे Maida में और आधा रख देंगे rayta के लिए। ज़्यादा दही नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा bhatura जो है वो ज़्यादा खट्टा हो जाएगा, इसीलिए आप ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल ना करें। तो हमने दही को मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक डो तैयार कर लेंगे। डो को हम ज़्यादा हार्ड नहीं रखेंगे, हम डो को सॉफ्ट ही रखेंगे। तो अब हम थोड़ा सा हाथों में रिफाइन ऑयल लेंगे और हाथों से इसे लगाकर आटे में लगा देंगे अच्छी तरह, ताकि हमारा आटा जो है वो सूखे ना। आटे को ज़्यादा गूंदने की ज़रूरत नहीं है। अब इसे ढककर हम दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। तब तक इधर हम अपना छोला बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने चने को अच्छी तरह रात भर भिगो कर रख लिया था। तो अब हम चने को कुकर में डालेंगे। तो यहाँ पर हमने पाँच आलू लिए हैं जिसको हमने छील लिया है अच्छी तरह। फिर हम डालेंगे आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा डालेंगे बेकिंग पाउडर ताकि हमारा चना जो है अच्छी तरह फूल जाए। थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और पानी डाल देंगे। अगर आपको कलर थोड़ा सा चेंज करना है तो उसके लिए आप चाय पत्ती को एक पोटली बनाकर आप उसमें डाल दें कुकर के अंदर। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर गैस पर चढ़ा देंगे और तीन से चार सीटी आने तक हम वेट करेंगे। इधर हम अपना मसाला देख लेते हैं। तो उसके लिए हमने लिया है एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो लौंग, काफ़ी सारा लहसुन है, काली मिर्च है और जीरा लेंगे। तो सारे मसाले का हम पेस्ट बना लेंगे। तो इधर हम अपना चना देख लेते हैं। तो देखिए हमारा चना और आलू जो है उबल गया है। तो ये आइए हम चना को चेक कर लेते हैं।
तो देखिए हमारा चना जो है हो गया है अच्छी तरह। तो यहाँ पर हमने प्याज काट लिया है, टमाटर लिया है और तड़का लगाने के लिए हमने लिया है लाल मिर्च, थोड़े से काली मिर्च और तेज़पत्ते और अदरक। तो सबसे पहले हम कुकर को रखेंगे गैस पर। तो हमारा कुकर जो है गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। आप जो तेल घर पर खाते हैं आप वो तेल ले सकते हैं। तो हम छोले को कुकर में बनाएंगे। तो सबसे पहले हम तेल में जीरा डाल देंगे। तो हमारा जीरा चटक गया है। तो अब हम इसमें तेज़पत्ते को डाल देंगे। फिर हम काली मिर्च को डाल देंगे, लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा हम यहाँ पर हींग डाल रहे हैं। उससे क्या होता है कि पाचन तंत्र जो होता है अच्छी तरह हो जाता है। फिर हम अदरक डाल देंगे। अदरक डालकर उसके बाद तुरंत हम प्याज डाल देंगे और प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। आप इसे ढक ढक कर भूनिएगा ताकि हमारा प्याज जो है अच्छी तरह गल जाए, ज़्यादा टाइम ना लगे इसे गलने में। और बीच बीच में ऐसे ही आप चलाते रहें। कढ़ाई में भी छोले बन सकते थे, लेकिन कुकर में छोले बहुत टेस्टी बनते हैं। तो देखिए हमारे प्याज जो है वो भुन गए हैं। तो अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। तो हमने तीन बड़े साइज़ का टमाटर लिया था। तो टमाटर को हम गलाने के लिए डालेंगे एक चम्मच नमक। बाकी नमक हम बाद में भी डालेंगे, इसलिए हम एक चम्मच डाल रहे हैं। तो नमक को डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लिए हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा टमाटर जो है वो गल गया है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। जो हमने मसाला पेस्ट बनाया था जिसका, वो सारे मसाले को हम डाल देंगे कुकर में। डालकर हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो फिर हम डालेंगे ऊपर से हल्दी, क्योंकि हमने हल्दी नहीं पीसा था, और एक चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे और डालकर सारे मसाले को हम अच्छी तरह भून लेंगे। और थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि हमारा मसाला जो है वो अच्छी तरह भून जाए। और इसे धीमी आंच पर रख कर भूनते रहेंगे। तो हमने उसमें लाल मिर्च नहीं पीसा था, इसीलिए हम इसमें लाल मिर्च डाल देंगे।
लाल मिर्च को डालकर अच्छी तरह आप चला लें। मसाले को हम धीमी आंच पर पकाएंगे। तो देखिए हमारे मसाले का कलर जो है वो चेंज हो गया है और उसमें तेल भी छोड़ने लगा है ऊपर से। तो हमारे मसाले भून गए हैं। तो अब हमने जो आलू उबाला था उसको मैश करके डाल देंगे मसाले में। डालकर मिक्स कर लेंगे इसे। ज़्यादा आलू नहीं लीजिएगा, थोड़ा सा आलू लीजिएगा, या फिर आप बिना आलू के भी बना सकते हैं। लेकिन आलू डालने से क्या होता है कि ग्रेवी तैयार हो जाता है। फिर हम डालेंगे बॉईल किया हुआ चना। तो चने को डाल देंगे। तो अभी थोड़ा सा पानी कम है तो ऊपर से थोड़ा सा और पानी डाल देंगे। तो आप छोले को ज़्यादा पतला ना करें, गाढ़ा ही रहने दें। फिर हम थोड़ा सा और नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। एक चम्मच डाल देंगे छोला मसाला और ऊपर से डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो कुकर का ढक्कन लगाएंगे और एक से दो सीटी हम लगाएंगे। तो इधर हम अपना आटा देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इधर हमारा आटा जो है वो सेट हो गया है दो घंटे बाद। तो आटे को थोड़ा सा और हम गूँथ लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा आटा जो है एकदम मुलायम हो गया है। तो देखिए हमने आटे को गूँथ लिया है। तो इधर हम चलिए अपना रायता बना लेते हैं। तो उसके लिए हमने दही लिया है, खीरे को हमने कद्दूकस कर लिया है। तो दही में हम डालेंगे खीरा। बहुत ही सिंपल रायता हम बना रहे हैं यहाँ पर। दही में हम खीरा डाल देंगे, थोड़ा सा डाल देंगे लाल मिर्च और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा धनिया का पाउडर और थोड़ा सा काला नमक और डालकर सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा रायता बनकर तैयार हो गया है। बहुत सिंपल रायता हमने बनाया है और खाने में बहुत हेल्दी होता है ये सब। तो इधर हमारा छोला भी हो गया है। तो चलिए हम अब भटूरा बना लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोई तोड़ लेंगे। अगर आपका आटा थोड़ा सा हार्ड रहेगा तो आपका भटूरा उतना सॉफ्ट नहीं बन पाएगा, इसलिए आटा को एकदम सॉफ्ट रखें। वैसे मैदा थोड़ा सा जब फूल जाता है वैसे भी मुलायम हो जाता है, कि फिर भी आटा को एकदम मुलायम ही आप गूँथें। तो चलिए हम अपना भटूरा बेल लेते हैं। तो आप ज़्यादा दबा कर नहीं बेलें, हल्के हाथों से इसे बेल लें बराबर हर तरह से। आपको जैसे शेप पसंद है आप वैसे बेल सकते हैं।
तो हमने एक bhatura को बेल लिया है, उसी तरह हम दूसरा भी बेल लेंगे। तो हमने bhatura दोनों को बेल लिया है, इसी तरह हम सारे भटूरों को बेल लेंगे। तो चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो हमने रिफाइन ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो हमने तेल में bhatura डाल दिया है। तो तेल में डालकर आप इसे ऐसे ही छोड़ दें, वो अपने आप फूल कर ऊपर आ जाएगा। अगर ऊपर नहीं आ रहा है तो आप इसे थोड़ा सा तेल के ऐसे प्रेशर देते रहें ताकि हमारा bhatura जो है वो अच्छी तरह फूल जाए। फिर हम इसे ऐसे दबा देंगे ताकि अच्छे से नीचे से भी सिक जाए। बहुत से लोगों के bhature नहीं फूलते हैं तो आप मेरे तरीके से बनाएं, आपके bhature ज़रूर फूलेंगे। तो देखिए हमारे bhature कितने अच्छे फूले हैं। उसी तरह हम दूसरा भी फ्राई कर कर दिखा देते हैं आपको। तो देखिए हमारे bhature भी फूल गए हैं अच्छी तरह। तो bhature को हम अच्छी तरह सेक लेंगे, दोनों तरफ से फ्राई कर लेते हैं। और इसी तरह हम सारे भटूरों को फ्राई कर लेंगे तेल में। तो देखिए हमने इधर chole और raita रख लिया है। तो ये रहा हमारा गर्मा गर्म bhatura. तो आप भी एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।